नमस्कार, आपका स्वागत करते हैं ITT news में। मैं हूं आपके साथ उज्जवल कुमार। जानेंगे आज दिन भर की छोटी एवं बड़ी खबरें, तो उससे पहले एक नजर हेडलाइन पर डाल लेते हैं। तो आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बता चले इस खबर को विस्तार से। नीतीश तेजस्वी में बढ़ सकती है दरार, शिक्षक भर्ती मुद्दे के बाद बिहार की राजनीति में ले सकती है करवट। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आप बता चले और बड़ी खबर निकल के आ रही है, बढ़ेगी जीतन राम मांझी संतोष सुमन की मुश्किलें, नीतीश सरकार कर रही है विभागीय समीक्षा, जाने मंत्री रत्नेश सदा का आरोप। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आप बता चले और बड़ी खबर निकल के आ रही है, चिराग पासवान बन सकते हैं मंत्री, शिंदे सेना को मौका, मोदी सरकार में क्या फेरबदल की तैयारी, एनडीए पर भी मंथन। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। तो ये उससे पहले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, क्या फिर होगी सियासी खेला, जेडीयू के एक एक विधायक से मिले नीतीश कुमार, जानिए किस बात पर हुआ मंथन। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, बंटाधार कर दिया, किसके कहने पर हुए 12 दिन में 9 बदलाव, शिक्षक भर्ती नियमावली पर सुशील मोदी के नीतीश सरकार से सवाल। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, पीएम मोदी ने एक ऐसा ट्वीट कर दिया, ज्यादातर लोगों को नहीं आया समझ, गूगल भी हो गया फेल। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, विपक्ष में फॉर्मूला 77 पर सीट बंटवारे हुआ तो लालू की आरजेडी से ज्यादा लोकसभा सीट नीतीश की जेडीयू लड़ेगी। क्या है बड़ी खबर, बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, अच्छी बारिश से खिले किसानों के चेहरे, धान की खेती ने पकड़ी रफ्तार, चाय ड्रैगन फ्रूट की फसलों को भी ज़्यादा से ज़्यादा हुआ फायदे। तो क्या है बड़ी खबर, बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो ये थी सुर्खियां, इन तमाम खबरों को जानेंगे विस्तार से। तो उससे पहले चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो के आखिरी तक जरूर बने रहेगा। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बताते चले कि चिराग पासवान बन सकते हैं मंत्री, शिंदे सेना को मौका, मोदी सरकार में क्या फेरबदल की तैयारी, एनडीए पर भी मंथन। पीएम नरेंद्र मोदी 3 जुलाई को मंत्रिपरिषद की बैठक करने वाले हैं। यह जानकारी मिलने के बाद ही मंत्रिपरिषद में फेरबदल की भी चर्चाएं शुरू हो गई है। इसके अलावा भाजपा के संगठन में भी बदलाव की चर्चा तेज हो गई है। सूत्रों का कहना है कि यह मीटिंग 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ओवर हालिंग को लेकर है। खबर है कि भाजपा का नेतृत्व चाहते हैं कि पुराने गठबंधन सहयोगियों को फिर से साथ लिया जाए और कैबिनेट में भी जगह दी जाए। इसी कोशिश के तहत चिराग पासवान को कैबिनेट में जगह मिल सकती है। इसके अलावा एकनाथ शिंदे गुट वाली शिवसेना के भी किसी नेता को केंद्र सरकार में मंत्री बनाया जा सकता है। ऐसे में बताया चले कि चिराग पासवान के लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। भाजपा सूत्रों का कहना है कि पीएम मोदी चाहते हैं कि एनडीए पुनः गठन किया जाए। नए परिस्थितियों में वह चंद्रबाबू नायडू की पार्टी टीडीए अकाली दल को साथ लाना चाहती है। इसके अलावा यूपी और बिहार में स्थानीय पार्टियों को जोड़ने की तैयारियों में है। जैसे में जीतन राम मांझी हाल ही में उनसे जुड़ चुके हैं और आपको पता चले कि अब चिराग पासवान की बारी है जिन्हें अब बीजेपी में शामिल किया जाएगा। ऐसे में अगर आप भी चिराग पासवान के समर्थक हैं और चाहते हैं कि चिराग पासवान एनडीए के साथ चुनाव लड़ें और एनडीए में शामिल हो जाएं, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और कमेंट में चिराग पासवान जिंदाबाद लिखकर ट्रेंड जरूर कराएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, क्या फिर होगा सियासी खेला? जेडीयू के एक एक विधायक से मिले नीतीश कुमार, जानिए किस बात पर हुआ मंथन। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बिहार में सियासत का पारा हाई है। इसी बीच शुक्रवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी पार्टी जेडीयू के विधायकों से मिले, लेकिन विधायकों से एक सामूहिक मुलाकात नहीं हुई, बल्कि नीतीश कुमार ने 1-to-1 बात की। बताया चले कि जितने भी विधायक आए नीतीश कुमार ने सभी को एक साथ बैठाकर तमाम चीज़ों पर मंथन और बातचीत नहीं किए, वह बारी बारी से एक एक विधायक से मिले और तमाम चीज़ों पर उन्होंने मंथन किया। विधायकों से कहा कि वह लोगों के जनसंपर्क में रहे, क्षेत्र में रहकर अपने काम को करे और कठिनाई हो तो मुझसे संपर्क करे और मुझसे बताएं और जनता की समस्याओं को सुने और जनता के बीच रहें। ऐसे तमाम चीज़ों को लेकर विधायकों को नीतीश कुमार ने आदेश दिया। उन्होंने कहा कि अब आप लोग जल्द से जल्द जाकर बताया चले कि लोगों के बीच रहिए और लोगों से मिलकर रहिए। ऐसे 1-to-1 सलाह दिए नीतीश कुमार ने तमाम विधायकों को। ऐसे में जब विधायक बाहर आए तो विधायकों से पूछा गया कि नीतीश कुमार किस मुद्दे पर आप लोगों से बात किए, तो उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री क्षेत्र और विकास से संबंधित बातों पर चर्चा हुई है। साथ ही यही सलाह दी गई है कि क्षेत्र में रहिए और जनसंपर्क करिए और लोगों से मिलिए और लोगों की समस्याओं को सुनिए। इन तमाम चीज़ों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बता चले इस खबर को विस्तार से बंटाधार कर दिए, किसके कहने पर हुए 12 दिनों में 9 बदलाव। शिक्षक भर्ती नियमावली पर सुशील मोदी ने नीतीश कुमार से पूछे ये सवाल। पूर्व डिप्टी सीएम और भाजपा सांसद सुशील कुमार मोदी ने आरोप लगाया कि स्कूली शिक्षकों से लेकर कॉलेजों के सहायक प्राध्यापक तक की नियुक्ति में अराजकता आई है। नीतीश सरकार ने बिहार की शिक्षा व्यवस्था का बंटाधार कर दिया। 4 लाख से अधिक नियोजित शिक्षक में मात्र 1200 लोगों ने आवेदन किया। यह साबित करता है कि नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के प्रति लोगों में कितना आक्रोश है। लोग आंदोलन करने पर उतर चुके हैं और ऐसे में नीतीश सरकार ऐसे नहीं देख रही है और बिहार की लोगों को समस्याओं को नहीं देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उदारता दिखाएं और सभी नियोजित शिक्षकों को बिना परीक्षा लिए राज्यकर्मी का दर्जा दे रहे हैं। सरकार बताए कि 12 दिनों के भीतर 9 बार नियमावली में संशोधन क्यों करना पड़ा। ऐसे तमाम चीज़ों को लेकर आप सुशील मोदी ने उनको घेरा। इस पर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर।
आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। पीएम मोदी ने एक ऐसा ट्वीट कर दिया ज़्यादातर लोगों को नहीं आया समझ, गूगल भी हो गया फेल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को एक ऐसा ट्वीट कर दिया, ना तो हिंदी में लिखा था और ना ही अंग्रेजी में। सोशल मीडिया पर लोग सवाल करने लगे कि पीएम मोदी के ट्वीट में क्या लिखा है। कई लोगों ने तो यहाँ तक कहा कि यह गलती से ट्वीट कर दिया गया होगा, लेकिन पीएम मोदी के ट्विटर अकाउंट से शुक्रवार शाम को किए गए यह ट्वीट काफ़ी वायरल हो रहा है। बता चले कि कुछ देर पहले इस पर आप बता चले कि नरेंद्र मोदी जी ने अपने ट्विटर अकाउंट से हिंदी में भी ट्वीट किया, जिससे यह अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि नीतीश कुमार आप बता चले कि पीएम मोदी ने यही ट्वीट किया है। ऐसे में बता दें कि पीएम मोदी ने दूसरे भाषा में ट्वीट किया था, जिसके चलते लोगों को तमाम चीज़ों में पढ़ने में दिक्कत हुई। ऐसे में आप इस पर क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिख कर कमेंट में बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बताते चले इस खबर को विस्तार से। अच्छी बारिश से खिले किसानों के चेहरे, धान की खेती ने पकड़ी रफ्तार, चाय ड्रैगन फ्रूट की तमाम जितने भी किसान हैं फलों को उनको फायदा होगा। मानसून की बारिश ने बताया चले कि तमाम जिलों में रफ्तार पकड़ ली है। 2 दिनों से रुक रुक कर हुई बारिश के बाद शुक्रवार की अगले सुबह जमकर बारिश हुई है। ऐसे में तमाम जिलों पर 50% बारिश पहुंच गया है, जिससे तापमान में भारी गिरावट देखने को मिली है। और आप बता चले कि धान की बुआई में बहुत सारे किसानों को बता चले कि बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है और तापमान की गिरावट से आप मौसम में काफ़ी ठंडा जैसा हो गया है। बता चले कि इन तमाम चीज़ों को लेकर इधर हाल ही के दिनों में पहली इतनी तेज़ बारिश के बाद किसानों के चेहरे खिल उठे हैं। बारिश होते ही किसान खेतों में धान रोपने के लिए पहुंच गए हैं। ऐसे में आपके इधर धान रोपनी होता है या नहीं, कमेंट में अपना राय विचार लिख कर जरूर बताएगा।
आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। नीतीश तेजस्वी में बढ़ सकती है दरार, शिक्षक भर्ती मुद्दे के बाद बिहार की राजनीति ले सकती है करवट। बताते चले कि नीतीश कुमार को भारतीय राजनीति का सबसे अप्रत्याशित नेता माना जाता है। वह कब, कहां और कैसे यूटर्न ले ले किसी को पता नहीं होता। इस वक्त तेजस्वी यादव के खिलाफ लैंड फॉर जॉब मामले में जिस तरह से चार्जशीट हुआ है, ठीक ऐसा ही एक चार्जशीट 2017 में भी उनके खिलाफ हुआ था, जिसके बाद नीतीश कुमार ने गठबंधन तोड़ एनडीए का दामन थाम लिया था। तो सवाल है कि क्या मिस्टर क्लीन वाली अपनी छवि को लेकर हमेशा संजीदा रहने वाले नीतीश कुमार इस बार फिर कुछ ऐसा ही करेंगे? ऐसे में बहरहाल इस सवाल को यह नहीं छोड़ते हैं और बिहार की अन्य राजनीतिक घटनाक्रम भी समझाते हैं कि बिहार के एक चर्चित आईएएस अधिकारी के के पाठक कुछ महीने पहले अपने बताया जाए कि मातहत अधिकारियों को गालीनुमा शब्दों से नवाजों के कारण सुर्खियों में आए थे। इस बार शिक्षक विभाग का अतिरिक्त मुख्य सचिव बने हैं और आते ही शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में डोमिसाइल नीति को बदल दिया। पहले शिक्षकों की नियुक्ति सिर्फ बिहार के मूल निवासी के लिए ही थी, लेकिन अब इसे कैबिनेट से बदलाव कर अन्य राज्यों के लोगों के लिए भी लागू करवा दिया गया। इस बात से शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर काफ़ी खफा है और बाकायदा एक पत्र लिखकर अपना विरोध जता चुके हैं कि और इस पत्र के बाद से आरजेडी जेडीयू के नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है। ऐसे तमाम चीज़ों को लेकर इससे पहले भी राजनीतिक जुबानी जंग से इतर एक गहरा अर्थ भी छुपा हुआ है, जिसका शिक्षक नियुक्ति मामला जितना नीतीश कुमार के लिए महत्वपूर्ण है उतना ही तेजस्वी यादव के लिए भी। ऐसे में तेजस्वी यादव ने 10 लाख नौकरियों का घोषणा किया थे। नीतीश कुमार भले ही खुद को राष्ट्रीय फलक पर देखने के लिए बेचैन हो, लेकिन तेजस्वी का सारा फोकस बिहार और तमाम चीज़ों पर होना ही चाहिए। इन तमाम चीज़ों को लेकर आप लोग क्या अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बढ़ेगी जीतन राम मांझी संतोष सुमन की मुश्किलें, नीतीश सरकार कर रही है विभागीय समीक्षा, जाने मंत्री रत्नेश का आरोप। बिहार की राजनीति में बदलाव लेने की संस्कृति बढ़ रही है। जब तक नेता साथ रहे तब तक सब कुछ ठीक, पाला बदलते ही बयानबाजी के साथ एक्शन का दौर भी शुरू हो जाता है। जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन के इस्तीफे के बाद नीतीश सरकार में मंत्री बने रत्नेश सदा एक्शन में आ गए। उन्होंने संतोष मांझी के कार्यकाल के दौरान किए गए कार्यों की समीक्षा शुरू कर दी। यह भी कहा कि मुख्यमंत्री रहे जीतन राम मांझी ने मुसहर समाज के लिए क्या किया है, उनसे खंगाला जाए। इन तमाम चीज़ों को लेकर पत्रकारों से बातचीत करते हुए मंत्री रत्नेश अदा ने जीतन राम मांझी और उनके बेटे संतोष मांझी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पिता पुत्र के काम की समीक्षा शुरू हो गई है। ऐसे तमाम चीज़ों को लेकर वह बोलते हुए नजर आए। इस पर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जो बताएगा, तो क्योंकि आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में प्यार से लिख दीजिएगा जय हिंद।